सब्सक्राइब करें ABP Ganga.
उत्तर प्रदेश के नवनियुक्त मुख्य सचिव आरके तिवारी इस समय हमारे साथ में हैं। सर, सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और सर, क्या कहना चाहेंगे आज इस मौके पर? सर्वोच्च पद है ब्यूरोक्रेसी का जिसकी जिम्मेदारी मिली है आपको।
देखिए, पद कोई भी हो, छोटा हो या बड़ा हो, प्रत्येक पद का अपना महत्व होता है और प्रत्येक पद में जनता के लिए काम करने के लिए, शासन की नीतियों को आगे बढ़ाने के लिए पूरा अवसर होता है। तो मैं ये मानता हूँ कि ये निश्चित रूप से बड़ा महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है और जो प्रदेश शासन ने मुझे ये दायित्व सौंपा है, मेरा पूरा प्रयास होगा कि इसके साथ पूरा न्याय करूँ और प्रदेश के हित के लिए शासन की नीतियों के अनुरूप जो भी अधिकतम मैं योगदान दे सकता हूँ वो वो मैं योगदान दूँ।
अ, सर, कई अहम पदों पर आप रह चुके हैं, सभी विभागों को करीब से देखा हुआ आपने। सबसे बड़ी चुनौती क्या मानते हैं और प्राथमिकताएं क्या होंगी आपकी?
देखिए, प्रदेश में हमारे वातावरण वर्तमान सरकार के समय में बहुत ही अच्छा वातावरण है, शांति व्यवस्था की स्थिति बहुत अच्छी है, एक बड़ा सकारात्मकता का पूरे प्रदेश में माहौल है। विगत कुछ वर्षों में कई योजनाओं में, विकास योजनाएँ हों या महत्वपूर्ण कुंभ जैसे आयोजन हों, चाहे चुनाव के आयोजन हों, इन सभी आयोजनों को पूरी सफलता से बिना किसी बाधा के संपादित करके पूरे प्रदेश ने न केवल देश में बल्कि पूरे विश्व में ये दिखाया है कि हमारी मशीनरी, खासतौर से जो हमारी प्रशासनिक मशीनरी है और हमारा जो नेतृत्व है, जो हमारा शासन और सरकार है, वो इतना प्रभावशाली है कि अब प्रदेश पूरी तरह से इसका लाभ लेने की स्थिति में है। मुझे लगता है कि स्थितियाँ पूरी तरह तैयार हैं कि प्रदेश विकास की नई ऊंचाइयों को छुए और यहाँ के व्यक्तियों के आमदनी में वृद्धि हो और घर घर में खुशहाली हो।
सर, आखिरी सवाल कि प्रदेश में एक और ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की तैयारी एक तरफ है और दूसरी तरफ मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी कि जल्द ही उस ग्राउंड ब्रेकिंग के बाद ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की जाएगी। काफ़ी यहाँ पर निवेश आ चुका है, आगे इसे आप किस तरह से देखते हैं, कितना बड़ा चैलेंज होगा?
देखिए, निवेश आने के लिए विगत लगभग ढाई वर्ष से प्रदेश में बहुत अच्छे प्रयास हुए हैं और भारत सरकार में भी पिछले पाँच साढ़े पाँच वर्षों में बहुत ही उल्लेखनीय कदम उठाए गए हैं। विशेष रूप से जो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, यानी कि व्यवसाय करने में सुगमता, इसके बारे में बहुत ध्यान दिया गया है। और अब इसलिए जो भी उद्यमी हैं, जो भी व्यवसायी हैं, वो न केवल अपने आप को पूरी तरह सुरक्षित महसूस करते हैं, क्योंकि सुरक्षा व्यवसाय के लिए सबसे पहली आवश्यकता होती है, लेकिन सभी तरह के उनकी आवश्यकताओं के लिए, चाहे सरकार से क्लियरेंसेस लेनी हो, या उन्हें जल्दी से जल्दी अपने उद्योग लगाने की बात हो, उत्तर प्रदेश हमारा देश का सबसे बड़ा बाजार भी है। तो इसलिए ये उद्यमी यहाँ आने के लिए बहुत उत्साहित हैं। उन्हें जो अब तक अवसर मिला है उससे भी बेहतर अवसर उन्हें मिले यहाँ पे, ये हमारा निरंतर प्रयास होगा। और मुझे विश्वास है कि अधिक से अधिक उद्यमी, चाहे अपने देश के उद्यमी हों या अंतर्राष्ट्रीय उद्यमी हों, प्रदेश में अपना व्यवसाय स्थापित करने के लिए बहुत ही प्रेरित होंगे और यहाँ अपना व्यवसाय स्थापित करेंगे।
तो हमने यहाँ पर सुना मुख्य सचिव आरके तिवारी को, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि प्रदेश में सुरक्षित माहौल देना जिससे ज़्यादा से ज़्यादा निवेश आए और जनता को पूरी तरह से सुरक्षित खुद को महसूस कर सके और उसको हर सुविधा मिल सके, इन बातों को मुख्य सचिव ने अपनी प्राथमिकता में रखा और इस पर ही वो आगे काम भी करेंगे। कैमरा पर्सन मेहंदी हसन के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा Twitter हैंडल है twitter.com/abpganga।